हेलो दोस्तों, स्वागत है एक और नई वीडियो में। आज अपन बात करने वाले हैं group d के फिजिकल के बारे में। देखिए, सभी लोगों से हम यही सुनते हैं कि group d का फिजिकल बहुत ईजी होता है और इसमें कुछ ज़्यादा कुछ नहीं करवाया जाता है। एक पैंतीस किलो का बोरा उठाकर आप लोगों को चलना है, साथ ही साथ एक किलोमीटर की दौड़ करनी है। लेकिन वास्तविकता जब आप लोग देखोगे ग्राउंड में जाके तो लगभग 50% बच्चे जो है वो फिजिकल में क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं। तो उन सब चीज़ों के बारे में इस वीडियो में बात करने वाले हैं, किस प्रकार का आप लोगों का group d का फिजिकल होता है और कैसे बच्चे जो है वो इसके अंदर बाहर हो जाते हैं, उन सब के बारे में इस वीडियो में अपन देखने वाले हैं। तो अगर आप चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर करें। तो चलिए वीडियो के अंदर देख लेते हैं, जिस प्रकार से आप लोगों को दिख रहा है कि सारे के सारे कैंडिडेट जो क्वालिफाइड है वो अब लाइन अप कर रहे हैं। सभी के चेस्ट नंबर आप सभी लोग देख सकते हैं, इसी चेस्ट नंबर के आधार पर इनकी पहचान होती है ग्राउंड में जब तक ये रहते हैं। इतना तो आप लोगों को अच्छे से पता ही होगा। इन्हीं चेस्ट नंबर के आधार पर इनका फिजिकल होता है। एक चिप इनके पैर के अंदर या फिर कहीं पर भी लगा दी जाती है, जिसके कारण जब भी ये लोग चाहे वो ये 35 किलो का बोरा उठा के चले या फिर रनिंग करे तो उसके अंदर वो मेजरमेंट हो जाता है और दूरी के कारण जितनी दूरी आप लोगों ने तय की होती है उसके आधार पर आप क्वालिफाई हो जाते हो या डिस्क्वालीफाई हो जाते हो। ये 35 किलो का वो बोरा है जिसको उठाकर आप लोगों को चलना है। यहाँ पर आप लोगों के पास में ये काफ़ी टाइम मिल जाता है आप लोगों को। काफ़ी लोग बच्चे जो है वो दौड़ के इसको पार करते हैं। कोई नॉर्मली चल के भी इसको आसानी से पार कर सकता है क्योंकि सौ मीटर की दौड़ होती है आप लोगों के लिए और दो, दो मिनट का समय आप लोगों को मिलता है, तो इसके अंदर कोई डिफिकल्टी नहीं होने वाली है। काफ़ी अच्छे से आसानी से आप लोग कर सकते हो। ये बैच जो है वो सौ जनों का भी हो सकता है, डेढ़ सौ जनों का भी हो सकता है। वहाँ की जो फैकल्टी होती है उसके ऊपर निर्भर करता है कि वो कितने जनों का बैच बनाकर आप लोगों को दौड़ाए। तो ये जो पैंतीस किलो का बोरा उठाकर चल रहे हैं, इसके अंदर फेल होने वाले कैंडिडेट की संख्या काफ़ी कम होती है यहाँ पर, क्योंकि आसानी से हो जाता है, दो मिनट का समय होता है और सौ मीटर कोई ज़्यादा दूरी नहीं होती है। हालांकि इसमें भी आप लोग जैसा कि देख पा रहे होंगे कुछ कैंडिडेट ऐसे हैं जो भागकर इस दौड़ को पूरा कर लेते हैं। ये मैं तो यही कहूँगा कि इसके अंदर आप लापरवाही ना दिखाएं। अगर आप लोग आसानी से इजी तरीके से अगर थोड़ा सा वॉकिंग करते हुए भी चल जाएंगे तो आप लोग आसानी से क्लियर कर पाएंगे। अगर जल्दबाजी के अंदर कहीं एक बोरा गिर गया तो आप लोगों को सेकंड चांस इसके अंदर नहीं मिलने वाला है। एक या दो कोई विरले ही ऐसे बंदे होते हैं जिनसे ये नहीं हो पाता है और बाकी सभी लोग जैसा कि आप लोग इस बैच के अंदर देख पा रहे हो सभी ने क्वालिफाई कर लिया है। अब दौड़ के बारे में बात करते हैं। जैसा कि आप सभी लोग देख रहे हो कि ये दौड़ शुरू हो चुकी है। एक किलोमीटर की यानी कि हज़ार मीटर की ये आप लोगों की दौड़ होती है, जिसके अंदर अलग-अलग ग्राउंड पे डिपेंड करता है। मैक्सिमम आप लोग ग्राउंड जहां देखोगे आपको ढाई सौ मीटर यानी कि दो सौ पचास मीटर टू फिफ्टी का एक राउंड मिलेगा, जो चार राउंड आप लोगों को निकालने होते हैं। उसके बाद में आप लोगों का एक किलोमीटर चूँकि हो जाता है तो आप लोगों की रेस अगर टाइम में अगर आप लोग आ जाते हो, चार मिनट पंद्रह सेकंड का टाइम आप लोगों को मिलता है तो क्वालिफाई माने जाते हो, अन्यथा इसके अंदर आप लोग क्वालिफाई नहीं होते हो। जैसा कि मैंने पहले आप लोगों को बताया कि सबसे ज़्यादा जो बच्चे निकलते हैं फिजिकल में वो इसी एक किलोमीटर की रनिंग के अंदर ही निकलते हैं। चूँकि group d के अंदर तैयारी करने वाला बच्चा फिजिकल को लेकर थोड़ा सा एक मान लीजिए कि थोड़ा सा ढील बरतता है या फिर थोड़ा सा लापरवाह रहता है कि फिजिकल का क्या है, मैं फिजिकल आसानी से कर लूँगा।
लेकिन उस दिन की ग्राउंड की परिस्थितियाँ भी काफ़ी निर्भर करती है। साथ ही साथ एक किलोमीटर चार मिनट में करना बहुत आसान चीज़ नहीं है अगर आप लोग प्रैक्टिस नहीं करोगे। जैसा कि मैं अभी आप लोगों को बोल रहा हूँ, जिनके भी काफ़ी अच्छे नंबर बन रहे हैं, सिक्सटी से प्लस अगर किसी के नंबर बन रहे हैं, तो वो आसानी से फिजिकल की तैयारी करें और अभी से तैयारी करें, क्योंकि जिस दिन रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा उसके बाद में आप लोगों के पास में ज़्यादा समय नहीं बचेगा फिजिकल की तैयारी के लिए। मेरी तो आप सभी लोगों से यही रिक्वेस्ट रहेगी कि जितना जल्दी हो सके अपने फिजिकल की तैयारी कीजिए, ताकि इस दिन जब आप लोगों का फिजिकल हो तो कोई समस्या आप लोगों के नहीं आए। जैसा कि आप लोग देख सकते हो कि जिस प्रकार से बच्चों को दौड़ना शुरू कराया गया था इस वीडियो में, लगभग 75 से प्लस कैंडिडेट को इस राउंड के अंदर लिया गया था और जब अंतिम रूप से सिलेक्शन होगा तब 35 40 के अराउंड ही बच्चे ऐसे होंगे जो क्वालिफाई होंगे, बाकी डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, यानी कि वो अपने समय पर दौड़ पूरी ही नहीं कर पाएंगे। आप लोग वीडियो में देख सकते हो किस प्रकार से कैसे लड़के गिर भी जाते हैं और कमजोरी के कारण उनसे चला ही नहीं जाता है। हालांकि उन्होंने प्रिपरेशन की होती है, लेकिन जिस दिन ग्राउंड में आते हैं उस दिन आप लोग ग्राउंड का माहौल, जैसा कि मैंने पहले बताया, धूप होती है या फिर कहीं कहीं बारिश भी हो जाती है, उसके कारण भी नहीं हो पाती है आप लोगों से दौड़। तो प्रैक्टिस आप लोगों को बहुत पहले से रखनी बहुत ज़रूरी है, जिसके कारण आपको इस दिन जब आप लोगों का फिजिकल हो, आपका उस दिन पूरा भविष्य आप लोगों का निर्धारित होने वाला है, उस दिन आपको कोई दिक्कत ना हो। देखिए, काफ़ी सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जिन्होंने समय से पहले ही अपना फिजिकल को पूरा कर लिया है, लेकिन अभी भी कैसे ऐसे कैंडिडेट आप लोगों को ट्रैक पर दिख जाएंगे जिनके राउंड कंप्लीट नहीं हुए हैं, चाहे इनके कितने भी नंबर होंगे रिटर्न में या फिर जो सीबीटी हुआ था, लेकिन अगर सीबीटी क्लियर नहीं कर पाएंगे तो यहाँ से बाहर हो जाएंगे। तो आप सभी लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ दौड़ को, अपने फिजिकल को और अधिक मजबूत बनाइए, इसके ऊपर लापरवाही बिल्कुल भी मत कीजिएगा। आज के लिए इतना ही। I hope कि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा और कुछ सीखने को ही मिला होगा। अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक जरूर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।